तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप फ्री में ही लोगो और यूट्यूब banner कैसे डिजाइन करेंगे। जरूरी नहीं कि सिर्फ यूट्यूब का लोगो, आप अपने किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए यहाँ से फ्री में ही logo design कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पर जिस वेबसाइट का भी हम इस्तेमाल करेंगे वह पेड है, लेकिन उस वेबसाइट से हम फ्री में ही कैसे logo design करेंगे और banner design करेंगे उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले आपके कंप्यूटर पर एडोब फोटोशॉप 7 इंस्टॉल होना चाहिए। अगर यदि आपके कंप्यूटर पर एडोब फोटोशॉप 7 नहीं है तो आप उसे कहाँ से डाउनलोड करेंगे, सबसे पहले हम उसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि जब तक आपके कंप्यूटर पर एडोब फोटोशॉप इंस्टॉल नहीं होगा तब तक आप इस प्रक्रिया को नहीं कर सकते। यहाँ पर मैं आपको तीन तरीके बताने वाला हूँ लोगो और banner design करने के। वीडियो को पूरा जरूर देखना। चलते हैं सीधे ही मॉनिटर स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको ब्राउजर पर टाइप करना है www.techguru4you.in, techguru4you.in इस वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक भी मैं नीचे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। इस वेबसाइट से आप फ्री में ही टेम्पलेट्स, सॉफ्टवेयर्स, ट्रांजिशंस और भी बहुत कुछ डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। इस वेबसाइट में आपको काफ़ी सारी जानकारियां मिल जाती हैं। फोटोशॉप फ्री में ही डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर वेब एंड डेवलपमेंट के सेक्शन में जाकर आप यहाँ पर software templates, video editing software download कर सकते हैं। इसके अलावा आप सर्च पर जाकर यहाँ पर आप टाइप करेंगे फोटोशॉप, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको फोटोशॉप का एक पोस्ट नजर आ जाएगा। इस पोस्ट पर आप क्लिक करेंगे, एडोब फोटोशॉप की सारी जानकारी आप यहाँ से पढ़ पाएंगे, कैसे काम करते हैं पढ़ पाएंगे। डाउनलोड के लिंक पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद फोटोशॉप 7 के बाजू में इस एरो को क्लिक करेंगे और डाउनलोड पर क्लिक करके इसे आप डाउनलोड कर लेंगे। लेकिन एडोब फोटोशॉप आपको जिप फाइल में ही डाउनलोड होगा, लेकिन आप उसको एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं यानी कि जिप फाइल से बाहर निकालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक विनरार सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होगी, क्योंकि बिना विनरार सॉफ्टवेयर के आप उस फाइल को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। तो उसके लिए आपको क्या करना है, दोबारा से इसी वेबसाइट पर आना है www.techguru4you.in पर। आपको यहाँ सर्च पर आ जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है विनरार, एंटर प्रेस करेंगे, आपको यहाँ एक पोस्ट नजर आ जाएगा विनरार का। आपको इस पर क्लिक करना है। इस पोस्ट को अच्छे से ध्यान से पढ़ लेना है कि क्या क्या चीज जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है। इसके बाद आप नीचे की ओर आएंगे, डाउनलोड का लिंक मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे या डाउनलोड करने के लिए आप स्टार्ट डाउनलोड पर क्लिक करके फ्री में ही इसे अच्छे से डाउनलोड कर लेंगे। अब आपके पास में विनरार सॉफ्टवेयर भी डाउनलोड हो चुका है और इसके अलावा एडोब फोटोशॉप भी डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड फोल्डर में आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर सबसे पहले विनरार को इंस्टॉल करेंगे। विनरार सॉफ्टवेयर आपका इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ पर इस प्रकार का आपको फोल्डर नजर आएगा। एडोब फोटोशॉप में आपको राइट क्लिक करना है, जो कि आपने डाउनलोड किया और वह जिप फाइल में एक्सट्रैक्ट here पर आप क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फाइल एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। अभी मैंने फिलहाल यहाँ पर ऑलरेडी करके रखा हुआ, तो यहाँ पर बतला रहा है कि मेरी फाइल जो है पहले से मैंने एक्सट्रैक्ट करके रखा हुआ है। अब हमने इस फोल्डर को इस जिप फाइल से बाहर निकाल लिया है। अब इस एडोब फोटोशॉप को हम डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पर आएंगे तो नीचे आपको यहाँ पर इसका सेटअप मिल जाएगा और ऊपर सीरियल की, सीरियल की पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका जितना भी सीरियल की है इसे यहाँ पर राइट क्लिक करके कॉपी कर लेंगे। सेटअप पर आप डबल क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। अब आपका एडोब फोटोशॉप जो है इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है।
नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे। अब आप इस बॉक्स में आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ऊपर की जो बॉक्स है यहाँ पर कुछ भी टाइप कर सकते हैं। राइट क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट कर देंगे तो जो भी आपने सीरियल की वहाँ से कॉपी किया था पेस्ट हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इसे इंस्टॉल करके रखा हुआ है। जब आपका अडोब फोटोशॉप इंस्टॉल हो जाता है तो आप इसका शॉर्टकट डेस्कटॉप में भी देख सकते हैं। अगर ना नजर आए तो आप स्टार्ट मेन्यू पर जाकर यहाँ पर प्रोग्राम के अंदर भी जाकर देख सकते हैं, या तो आप सीधे यहाँ पर सर्च में टाइप कर सकते हैं फोटोशॉप। अडोब फोटोशॉप 7 आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा, आपको इसे ओपन कर लेना है। अब बात आती है logo design करने की। logo design करने के लिए आपको ब्राउजर ओपन करना है, यहाँ पर टाइप करना है logo maker. किसी भी वेबसाइट में आप यहाँ पर जा सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर फर्स्ट वाली वेबसाइट का चयन करता हूँ। किस कैटेगरी या बिजनेस के लिए आप logo design करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर उसका चयन कर लेना है। किस नीश से रिलेटेड आप यहाँ पर logo बनाना चाहते हैं उसका आप चयन कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर इमरान टेक के नाम से बनाना चाहता हूँ तो टेक्नोलॉजी का चयन करूंगा और यहाँ पर नाम दर्ज कर दूंगा इमरान टेक। create logo पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि किस प्रकार का logo आप बनाना चाहते हैं। सर्कल में बनाना चाहते हैं, नीचे नाम आएगा, या फिर आप सीधे यहाँ पर इस प्रकार का कोई भी आइकन बनाना चाहते हैं और नीचे नाम शो करे। इस प्रकार की कोई भी डिजाइन और डिजाइन के अंदर नाम शो करे, या फिर कोई डिजाइन ना हो, बस सिर्फ आपका नाम हो। इस प्रकार का भी आप logo बनाना चाहते हो उस पर हम क्लिक कर देंगे। मैं यहाँ पर सर्कल पर लेना चाहता हूँ तो मैं सर्कल पर वाले विकल्प पर क्लिक कर दूंगा। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप टेक्स्ट यहाँ पर किस प्रकार का लेना चाहते हैं, आपको यहाँ पर उसका टेक्स्ट का चयन करना है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा बोल्ड टेक्स्ट का चयन करना चाहता हूँ तो इसका चयन करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। आपको भी ठीक इसी प्रकार से ऐसे ही काम करना है। यहाँ पर देखेंगे इमरान टेक से रिलेटेड काफी सारे आइकन्स आ चुके हैं। अब आपको जो भी आइकन वहां पर रखना है उस आइकन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पर इस logo को रखना है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब इससे आप यहाँ पर अपने हिसाब से भी कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ टूल्स भी नजर आ रहे हैं। टूल्स की मदद से आप यहाँ पर इसे कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि कलर चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं, इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर टूल्स दिए हुए, टूल्स की मदद से आप वह काम कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मुझे कुछ भी नहीं करना है। प्रीव्यू पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखेंगे पीछे वाटर मार्क भी नजर आ रहा है क्योंकि यह एक पेड वर्जन है। हम यहाँ पर कंटिन्यू एडिटिंग पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दो विकल्प हैं logo को फ्री में डाउनलोड करने के लिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लूंगा। कीबोर्ड से हम यहाँ पर प्रिंट स्क्रीन की प्रेस करेंगे, फोटोशॉप में आएंगे, कंट्रोल एन प्रेस करेंगे, एंटर करेंगे, कंट्रोल we करके इसे पेस्ट कर देंगे। क्रॉप टूल यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और इस logo को हम यहाँ पर क्रॉप कर लेंगे। अभी उस वेबसाइट पर जाते तो 3000 से 4000 रुपए इस logo के डिजाइन के हमसे मांग लेता। यहाँ पर फ्री में ही हमने इसे डाउनलोड कर लिया। अब इस logo को जो हमने यहाँ पर लेकर आया है, अब हम कंट्रोल एन प्रेस करेंगे क्योंकि हमें इसे पीएनजी में चाहिए। पीएनजी में करने के लिए हम कंट्रोल एन प्रेस करते हैं और यहाँ ट्रांसपेरेंट पर सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक करते हैं। इसके बाद हम मूव टूल सिलेक्ट करते हैं और इस टैग को उठाकर हम यहाँ पर इस पेज में ले आते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर मैजिक टूल का चयन करेंगे और व्हाइट पर क्लिक करेंगे तो पूरा व्हाइट यहाँ से सिलेक्ट हो जाएगा और डिलीट बटन पर क्लिक कर देंगे तो सभी चीज डिलीट हो गई है। अब यहाँ पर देखेंगे सिर्फ हमारा logo बचा है। इस logo को हम यहाँ पर क्रॉप कर देंगे और हम इसे पीएनजी फाइल में सेव कर लेंगे। हमने यहाँ पर इसे क्रॉप टूल की मदद से क्रॉप कर लिया है। अब कंट्रोल एस प्रेस करेंगे कीबोर्ड से। यहाँ पर हम अपने logo का नाम डाल देंगे Imran tech logo PNG।
पीएनजी फॉर्मेट में हमने यहाँ से सेव करना है तो हम यहाँ पर इसे पीएनजी नाम दे देंगे। यहाँ पर नीचे फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पर हम पीएनजी का चयन करके सेव पर क्लिक कर देंगे डेस्कटॉप में, और यहाँ पर देखेंगे फ्री में ही हमने यहाँ पर अपना logo design कर लिया है। समझ गए? इस प्रकार से हम यहाँ पर फ्री में ही logo design कर सकते हैं। पीएनजी फाइल क्या कहलाती है? पीएनजी फाइल में क्या होता है दोस्तों, जब बैकग्राउंड होता है व्हाइट या कोई भी कलर वह नहीं आता, जो चीज आप दिखाना चाहते हैं सिर्फ उतना ही टेक्स्ट या मैटर आता है, तो ये होता है पीएनजी फाइल। अब बात करते हैं हम banner की, तो ठीक इसी प्रकार से आप banner को भी डिजाइन कर सकते हैं। हमने सबसे पहले अपना logo design कर दिया। अब हम यहाँ पर जाते हैं, अब यहाँ पर हम गूगल पर सर्च करते हैं वाई ओ यूट्यूब banner maker. हम इस वेबसाइट को ओपन करते हैं, जिस नाम से banner हम बनाना चाहते हैं उससे हम यहाँ पर नाम दर्ज कर देंगे। स्टार्ट नाउ पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होगा, तो आप अपना साइन अप कर लेंगे इस अकाउंट में, यानी कि आप जिस ईमेल आईडी के माध्यम से लॉगिन होना चाहते हैं जीमेल अकाउंट से आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। ठीक है, एक बार लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहाँ पर जिस नाम से भी banner बनाना है वह नाम दर्ज कर देंगे। तो यहाँ पर देखेंगे इसी नाम से हमारे इतने सारे यूट्यूब चैनल banner आ चुके हैं बनकर। अब यहाँ पर आपको जिस प्रकार का भी banner पसंद है आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पर नेक्स्ट करके आप सेकंड पेज में और भी बैनर्स के विकल्प हैं, आप यहाँ पर भी डिजाइन पसंद कर सकते हैं। मुझे ये banner पसंद है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप अपने डिजाइन को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे इमरान टेक का logo यहाँ पर मौजूद है। अब मैं चाहता हूँ कि logo मुझे पसंद नहीं है, चेंज करना है, तो मैं logo पर क्लिक करूंगा। अपलोड न्यू logo पर मैं क्लिक करता हूँ। अब जो भी मैंने पीएनजी फॉर्मेट में logo बनाया हुआ था उस logo को मैं यहाँ से ओपन कर देता हूँ। तो अब मेरा जो नया logo है वह यहाँ पर मेरे banner पर आ जाएगा। देखिए आ चुका है। कंटिन्यू पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर नाम टाइप कर देंगे इमरान टेक, इमरान टेक के नाम से। तो logo के नीचे हमारा नाम भी आ जाएगा। कलर हम सेम रखना चाहते हैं, कोई भी इशू नहीं है। ये देखेंगे हमारा logo आ चुका है। इसके बाद हम इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। logo छोटा या बड़ा करना चाहते हैं तो यहाँ से हम छोटा बड़ा कर सकते हैं। बस याद रखें कि साइज इसके अंदर में ही आना चाहिए। अब हम यहाँ पर टेक टेल की जगह हम डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पर टाइप कर देंगे इमरान और यहाँ पर टेक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे पीछे वाटर मार्क नजर आ रहा है। वाटर मार्क को रिमूव करने के लिए क्या करना होगा, मैं आपको इसका तरीका बतला देता हूँ। आप कुछ और भी चीज यहाँ पर ऐड कर सकते हैं या फिर नया टेम्पलेट्स लेना चाहते हैं तो टेम्पलेट्स पर क्लिक करके आप नया टेम्पलेट भी ले सकते हैं। मुझे यही पसंद है तो मैं यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे यह पैसे मांग रहा है कि भाई अगर यदि आपको ये डिजाइन चाहिए आपको मंथली के हिसाब से नाइन डॉलर और एनुअल के हिसाब से इसका सब्सक्रिप्शन लेना होगा, लेकिन मुझे तो फ्री में चाहिए ना भाई, तो मैं यहाँ पर बैक में क्लिक करूंगा और यहाँ से भी हम क्या करेंगे इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। कंट्रोल एन प्रेस करेंगे, कंट्रोल we से हम इसे पेस्ट कर देंगे और इससे भी हम क्रॉप टूल की मदद से इतना पार्ट क्रॉप कर लेंगे। ठीक है, इसको हम सेव करते हैं पहले जेपीजी फॉर्मेट में हम इसे सेव करते हैं। अब इसके बाद हम दूसरी वेबसाइट में जाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे हम वाटरमार्क रिमूवर। पहली वाली वेबसाइट पर हम क्लिक करेंगे, अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे। अब हमें जिसका भी वाटरमार्क रिमूव करना है उस इमेज को यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे और ओपन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ देखेंगे कुछ सेकंड आपका यहाँ पर प्रोसेसिंग चलेगी। इसके बाद आपके सामने इसका रिजल्ट आ जाएगा। लेफ्ट में आप देख सकते हैं जिस इमेज में हमने वाटर मार्क वाली इमेज ली थी और राइट में आप इमेज देख सकते हैं उसका वाटर मार्क पूरी तरह से रिमूव हो चुका है। यहाँ पर कंपेयर करके भी देख सकते हैं, दोनों इमेज आपके सामने है। नीचे की ओर आएंगे, डाउनलोड पर क्लिक करके इस इमेज को डाउनलोड कर लेंगे। इस प्रकार से आप अपनी इमेज के वाटर मार्क को रिमूव कर सकते हैं। एक तरीका तो यह है। अब दूसरा तरीका मैं आपको और बताने जा रहा हूँ। अब चलते हैं हम अपने दूसरे तरीके की ओर, जहाँ से आप फ्री में ही banner design कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर जाना है कैनवा डॉट कॉम। अपने किसी भी जीमेल अकाउंट से यहाँ पर लॉग इन हो जाना है। इसके बाद आपको यहाँ सर्च पर टाइप करना है Y O U tube banner, enter press करना है। काफी सारे यूट्यूब banner आ जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ प्रीमियम है जिस पर प्रो लिखा हुआ है, यानी कि ये प्रीमियम है। इसे डाउनलोड करने के लिए आपको कैनवा का सब्सक्रिप्शन लेना है। तो जिन पर भी प्रो नहीं लिखा हुआ है आप ऐसे banner को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कस्टमाइज दिस टेम्पलेट पर आप क्लिक करेंगे। अब हमने यहाँ पर अपना logo बनाकर रखा हुआ है, तो इस logo पर हम क्लिक करके इसे डिलीट करेंगे। डिलीट इमेज पर क्लिक करेंगे, अपलोड पर जाएंगे, अपलोड फाइल पर जाएंगे और जो हमने logo बनाया था उस logo को हम यहाँ से अपना सिलेक्ट कर लेंगे। ओपन में क्लिक करेंगे। अब हमारा logo यहाँ पर आ चुका है। हम इसे सिलेक्ट करेंगे, यह logo हमारा आ चुका है और हम इससे इस फ्रेम के अंदर इंसर्ट कर देंगे। तो यहाँ पर देखेंगे हमारा logo भी यहाँ सेट हो चुका है। अब यहाँ पर नाम में हम अपना चैनल का नाम दे देंगे इमरान टेक। इसी प्रकार से आप जो भी कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप यहाँ कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि gadgets and technology, subscribe now, every week video. बाकी सब चीज सही है। अब मुझे कुछ भी चीज नहीं करनी है, ये पूरा बना बनाया मिल गया मुझे। शेयर पर मैं क्लिक करूंगा, नीचे आना है, डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है, पीएनजी की जगह आपको यहाँ पर जेपीजी कर देना है और डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखेंगे आपका banner बनकर रेडी हो चुका है। इस प्रकार से आप यहाँ पर banner और logo दोनों ही चीज फ्री में डिजाइन कर सकते हैं। यह बहुत ही अच्छी वेबसाइट है। अगर यदि आप एक क्रिएटर हैं, इस वेबसाइट का इस्तेमाल जरूर करें, कैनवा डॉट कॉम का। इसके अलावा तीसरा एक और तरीका है जहाँ पर आपको ऑनलाइन की आवश्यकता नहीं होगी। जी हाँ, मैं आपको पाँच सौ से भी ज्यादा रेडीमेड टेम्पलेट्स देने वाला हूँ। अगर आप इस course को पूरा देख लेते हैं तो सबसे लास्ट वाली वीडियोस में आपको टेम्पलेट्स मिल जाएंगी। इन टेम्पलेट्स का इस्तेमाल करके आप फ्री में ही फोटोशॉप की मदद से banner और logo design कर सकते हैं। रेडीमेड टेम्पलेट्स किस प्रकार की होती है, चलिए मैं आपको बतला देता हूँ। यहाँ पर देखेंगे कुछ बैनर्स हैं, ये इतनी सारी इसमें टेम्पलेट्स मौजूद हैं। आप एक एक करके सभी टेम्पलेट्स देख सकते हैं। आप जैसे ही डबल क्लिक करेंगे यह पीएसडी फॉर्मेट में होती है, यह आपके फोटोशॉप में ओपन हो जाएगी। तो सिर्फ आपको जो पिक्चर्स पहले से मौजूद है उसे अलग करके आपको आपकी पिक्चर्स ऐड करनी है और जो भी टेक्स्ट है उस टेक्स्ट की जगह आपको आपका टेक्स्ट ऐड करना है। बस आपका banner बनके रेडी है। और यह फॉर्मेट आपको पी एस फोटोशॉप 2020 में ही ओपन होगा। तो इसका लिंक भी मैं आपको लास्ट वाली वीडियोस में ही दे दूंगा, जहां से आप पी एस 2020 फोटोशॉप डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पर देखेंगे banner हमारा आ चुका है। इससे हम थोड़ा सा जूम करते हैं। अब यहाँ पर जो भी नाम है आप इस पर डबल क्लिक करेंगे इस नाम की जगह आप अपना नाम टाइप कर देंगे। इस पर डबल क्लिक करके आप अपना नाम टाइप कर देंगे। यहाँ पर आप अपनी वेबसाइट का नाम दे देंगे और यहाँ पर आप अपना किसी भी सोशल मीडिया नेटवर्क का यूजर नेम दे सकते हैं। और यहाँ पिक्चर्स की बात करें तो देखेंगे ये पिक्चर्स यहाँ मूव हो रही है। इस पिक्चर्स को यहाँ से डिलीट करके आप अपना कोई सा भी एक पिक्चर्स यहाँ पर लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक पिक्चर्स लगा कर दिखाता हूँ। मेरा पिक्चर्स तो यहाँ पर है नहीं, तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर एक logo ही लगा करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं इमरान टेक का logo भी लगा सकता हूँ, चाहूँ तो मैं यहाँ पर अपनी पिक्चर्स भी लगा सकता हूँ। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से चंद सेकेंड में ही banner अपना रेडी कर सकते हैं। और ऐसे बहुत सारे आपको बैनर्स के टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, 500 से भी ज्यादा, 500 से भी ज्यादा मैं आपको यहाँ पर banner टेम्पलेट्स देने वाला हूँ। इस वीडियोस को पूरा जरूर देखना, लास्ट वाली वीडियोस में आपको सभी टेम्पलेट्स और फोटोशॉप PS 2020 पूरी तरह से आपको मिलने वाला है। तो इस प्रकार से आप अपने किसी भी सोशल मीडिया नेटवर्क के लिए logo और यूट्यूब चैनल के लिए banner free में ही डिजाइन कर सकते हैं। चलते हैं हम अपने अगले टॉपिक की ओर।